जय हिंद साथियों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। हमारा प्रदेश उत्तर प्रदेश, जहां अभी चुनाव होने वाले हैं, विधानसभा चुनाव 2022, और ये सात चरणों में होना है, ये आप सभी को पता है। और हम शिक्षक हैं और हमारी ड्यूटी इसमें लगेगी ही, तो ये ड्यूटी किसी भी पद पर लग सकती है, चाहे पीठासीन अधिकारी के पद पर या मतदान अधिकारी प्रथम, द्वितीय, तृतीय, किसी भी पद पर लग सकती है। मतदान अधिकारी प्रथम, द्वितीय, तृतीय के क्या कर्तव्य हैं, क्या कार्य क्षेत्र रहता है चुनाव के दौरान, ये इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। साथ ही कभी कभी कुछ विशेष प्रकरण भी आ जाते हैं, जैसे चैलेंज वोट, टेंडर वोट या प्रॉक्सी वोट, ये क्या होते हैं और कब इनकी आवश्यकता होती है और इनका जो सलूशन है वो क्या होता है, किस प्रकार किया जाता है, ये भी इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। इससे पहले मैं पीठासीन अधिकारी के क्या कर्तव्य हैं, क्या कार्य क्षेत्र है, उसका भी वीडियो बना चुकी हूँ। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, यदि आपने नहीं देखा है तो वो भी देख लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। प्रथम मतदान अधिकारी जो कि निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति का प्रभारी होगा और मतदाता की पहचान के लिए उत्तरदायी होगा। मतदान स्थल में प्रवेश करने पर मतदाता सीधे प्रथम मतदान अधिकारी के पास ही जाएगा, जो पहचान के बारे में अपना समाधान करेगा। मतदाता की पहचान सुनिश्चित हो जाने पर लाल स्याही से संबंधित मतदाता के विवरण बॉक्स में तिरछी रेखा खींचेगा। महिला मतदाता की स्थिति में लाल स्याही से बॉक्स के ऊपरी हिस्से में बाएं की तरफ अंकित मतदाता क्रमांक को गोल भी करेगा। यहाँ पर ये दस्तावेज दिए हैं जो मतदाता केंद्र पर पहचान के लिए प्रयोग किए जाने वाले हैं। सबसे पहला है मतदान पहचान पत्र, दूसरा है पासपोर्ट, तीसरा है ड्राइविंग लाइसेंस, चौथा है सर्विस पहचान पत्र, पांचवा है पासबुक, छठवां है पैन कार्ड, फिर है smart card, MNREGA job card, स्वास्थ्य बीमा स्मार्ट कार्ड जो कि श्रम मंत्रालय की योजना के अंतर्गत जारी किया गया हो, फिर है पेंशन दस्तावेज, फोटो सहित होना चाहिए वो, सरकारी पहचान पत्र, सांसद, विधायक और विधान परिषद सदस्यों को जो जारी किया जाता है, और फिर है आधार कार्ड। तो इस तरह के बारह पहचान पत्र में से कोई भी यदि एक उसके पास है तो मतदान अधिकारी उसको वैलिड मानकर आगे की कार्रवाई करेंगे। ये मतदाता सूची की वर्किंग कॉपी का नमूना है। ये देखिए, जो मेल वोटर आया तो उसके लिए रेड से तिरछी लाइन खींची गई है और जो जो फीमेल वोटर आया उसके लिए रेड से गोला भी बनाना है और तिरछी लाइन भी खींचना है। इसके बाद एएसडी मतदाता की पहचान करना है। यदि मतदाता निर्वाचक नामावली में किसी मतदाता के आगे अनुपस्थित, एब्सेंट, कहीं और निवासित यानी कि शिफ्टेड या मृत, डेड अंकित है तो ऐसे मतदाता एएसडी मतदाता कहलाते हैं। ऐसे मतदाता के मतदान स्थल पर उपस्थित होने पर उसकी पहचान सुनिश्चित करने के बाद निर्धारित प्रारूप पर घोषणा भरवाते हुए मतदान की अनुमति प्रदान की जाएगी।
इसके बाद वोटर द्वितीय मतदान अधिकारी के पास जाएगा और उनके क्या कर्तव्य हैं। यह अधिकारी अमिट स्याही का प्रभारी होगा। वह मतदाता के बाएँ हाथ की तर्जनी उंगली के नाखून के मूल के ऊपर अमिट स्याही का चिन्ह इस तरह से लगाएँगे कि वह त्वचा और नाखून के बीच फैल जाए तथा तर्जनी पर स्पष्ट चिन्ह रह जाए। यह अधिकारी प्रारूप सत्रह का मतदाता रजिस्टर का भी प्रभारी होगा। वह इस रजिस्टर में निर्वाचकों का उचित लेखा रखने का भी उत्तरदायी होगा, जिनकी पहचान की जा चुकी है। यह अधिकारी मतदाता रजिस्टर पर हस्ताक्षर, अंगूठा निशानी लेगा, साथ ही निर्वाचक नामावली के अनुसार मतदाता का क्रम संख्या लिखेगा व पहचान का विवरण दर्ज करेगा। इसके बाद मतदाता स्लिप जारी कर तृतीय मतदान अधिकारी के पास भेजेगा। सत्रह का जो फॉर्म है उसको भरे जाने का नमूना देख लीजिए। ये देखिए, सबसे पहले है क्रम संख्या, दूसरे कॉलम में है निर्वाचक नामावली में निर्वाचक की क्रम संख्या, फिर निर्वाचक के हस्ताक्षर या अंगूठे का निशान और फिर टिप्पणी। अमिट स्याही लगाने का तरीका भी दिया है कि बाएँ हाथ की तर्जनी पर ऐसे अमिट स्याही लगानी है कि थोड़ा वो स्किन पर आए और थोड़ा नेल पर आए, यानी कि नाखून पर आए, ताकि वो काफ़ी समय तक टिकी रहे। इस तरह लगाना है बाएँ हाथ की तर्जनी पर। तृतीय मतदान अधिकारी, ये अधिकारी कंट्रोल यूनिट का प्रभारी होगा। यह मतदाता को मतदान कक्ष में जाने की आज्ञा देगा द्वितीय अधिकारी द्वारा जारी मतदान स्लिप के आधार पर और इस स्लिप में प्रदर्शित क्रम संख्या के अनुसार जाने की आज्ञा देगा। मतदाता स्लिप अपने पास सुरक्षित रख लेगा। यह अधिकारी कंट्रोल यूनिट के बैलेट बटन को दबाकर मतदान कक्ष में जाने की अनुमति देने से पूर्व जाँच कर लेगा कि मतदाता की बाएँ तर्जनी पर अमिट स्याही का स्पष्ट चिन्ह है या नहीं। बैलेट यूनिट का बटन वो तभी दबाएँगे जब वो पूरी तरह से कंफर्म हो जाएँगे कि हाँ, ये वही मतदाता है और उसके उंगली पर अमिट स्याही का चिन्ह भी लगा है। विशेष प्रकरण पर ध्यान देने की आवश्यकता है यहाँ पर। सबसे पहला है चैलेंज वोट, जो कि मतदाता की पहचान को चुनौती देता है। दूसरा है दृष्टिहीन एवं अशक्त मतदाता द्वारा मतदान। तीसरा है टेंडर वोट। चौथा है अवयस्क मतदाता द्वारा मतदान। पांचवा है प्रॉक्सी वोटर। फिर है मत की गोपनीयता भंग करना और मत देने से मना करना। इस तरह के ये कुछ विशेष प्रकरण भी आते हैं वोटिंग के दौरान। सबसे पहले चैलेंज वोट देख लेते हैं। मतदाता के प्रथम अधि मतदान अधिकारी के समक्ष प्रस्तुत होने पर यह अधिकारी मतदाता का क्रमांक व नाम जोर से बोलेंगे, जिसे सभी मतदान अभिकर्ता सुन सके। इस संबंध में किसी मतदान अभिकर्ता द्वारा कोई आपत्ति किए जाने पर पीठासीन अधिकारी मतदान अभिकर्ता से निर्धारित प्रारूप रसीद पर दो रुपये प्राप्त करेंगे एवं मतदान अभिकर्ता द्वारा किए गए दावे की जाँच करेंगे।
इस हेतु मतदाता द्वारा प्रस्तुत प्रमाण एवं अभिकर्ता द्वारा प्रस्तुत प्रमाण के आधार पर पीठासीन अधिकारी निर्णय लेंगे। यदि अभिकर्ता का दावा सही पाया जाता है कि मतदाता द्वारा फर्जी मतदान का प्रयास किया गया है तो मतदाता को पुलिस को सौंप दिया जाएगा और दो रुपये की फीस अभिकर्ता को वापस कर दी जाएगी। अन्यथा की स्थिति में इस शुल्क को जब्त करते हुए मतदाता को मतदान हेतु भेज दिया जाएगा। यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि किसी भी विशेष स्थिति आने पर सामान्य मतदान प्रक्रिया रुकने न पाए, जिससे मतदेय स्थल पर अनावश्यक भीड़ एकत्रित हो या कोई असहज स्थिति उत्पन्न हो। यदि कोई मतदाता दृष्टिहीन है, अशक्त है तो वो कैसे मतदान कर पाएँगे? दृष्टिहीन एवं अशक्त मतदाता हेतु पीठासीन अधिकारी एक वयस्क सहायक हेतु अनुमति प्रदान करेंगे। एक व्यक्ति अधिकतम एक मतदाता का ही सहायक होगा। सहायक प्रदान करने की स्थिति में मतदाता के बाएँ हाथ की तर्जनी तथा सहायक के दाएँ हाथ की तर्जनी पर अमिट स्याही लगाई जाएगी। यहाँ ध्यान दीजिएगा, जो सहायक होगा उसके दाएँ हाथ की तर्जनी पर और जो वोटर है उसके बाएँ हाथ की तर्जनी पर अमिट स्याही लगाई जाएगी। इस संबंध में सहायक द्वारा लिखित घोषणा निर्धारित प्रारूप पर की जाएगी तथा मतदान के अंत में पीठासीन अधिकारी को प्रारूप चौदह का की सूची तैयार कर उपलब्ध करानी होगी। टेंडर वोट क्या है? यानी कि निविदत मत पत्र। जब मतदाता के प्रथम मतदान अधिकारी के समक्ष उपस्थित होने पर ज्ञात होता है कि उसका मत पूर्व में ही पड़ चुका है तो उसे पीठासीन अधिकारी के समक्ष भेज दिया जाता है। यानी कि जब वोटर वोट देने आया तो पता चला कि उसके नाम का वोट तो पहले ही पड़ चुका है। इस स्थिति में पीठासीन अधिकारी संक्षिप्त जाँच करते हैं कि वह सही मतदाता है अथवा नहीं। सही पाए जाने पर पीठासीन अधिकारी पृथक से प्राप्त कराए गए मतपत्रों की गड्डी से मतपत्र जारी करेंगे, जिसे एरोक्रॉस रबर मोहर द्वारा मतदाता मत अंकित करेंगे तथा इस मत को टेंडर वोट के लिफाफे में रखा जाएगा। सत्रह खा प्रारूप पर इसकी सूचना अंकित की जाएगी, यानी कि यहाँ पर वो वोटिंग ईवीएम से नहीं कर पाएँगे, बैलेट पेपर से होगी। नेक्स्ट है अवयस्क मतदाता द्वारा मतदान। अब यहाँ पर ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है कि अवयस्क मतदाता हम किन्हें कह रहे हैं, क्योंकि अवयस्क मतदाता तो मतदान कर ही नहीं सकते। चलिए देख लेते हैं। निर्वाचक प्रक्रिया के समय किसी मतदाता की आयु को लेकर आपत्ति की जाती है तो निर्धारित प्रारूप पर सूचना पीठासीन अधिकारी द्वारा ली जाएगी। मतदाता से पीठासीन अधिकारी निर्धारित घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर हेतु कहेंगे। यदि वह हस्ताक्षर करने से मना करता है तो उसे मतदान से वंचित कर दिया जाएगा। यदि घोषणा की जाती है तो उसे मतदान की अनुमति प्रदान कर दी जाएगी। प्रॉक्सी वोटर क्या होते हैं? ये व्यवस्था सैनिकों को अपने स्थान पर निर्वाचन अधिकारी द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र प्रस्तुत किए जाने की स्थिति में अधिकृत व्यक्ति को मतदान हेतु अनुमति प्रदान करती है। पार्टी प्रस्थान के समय प्रॉक्सी वोटर की सूची उपलब्ध कराई जाती है। प्रॉक्सी वोटर की बाएँ हाथ की मध्यमा में अमिट स्याही लगाई जाएगी।
मत की गोपनीयता भंग करना और मत देने से मना करना। यदि मतदाता द्वारा मतदान की गोपनीयता भंग की जाती है तो उसे मतदान से वंचित किया जा सकता है तथा मतपत्र लेखा में ऐसे मतदाताओं की संख्या लिखी जाएगी तथा सत्रह का रजिस्टर में मतदान प्रक्रिया का अतिक्रमण इस आशय की टिप्पणी से दर्ज की जाएगी। यदि मतदाता द्वारा सत्रह का रजिस्टर में हस्ताक्षर करने व अमिट स्याही लगाने के बाद मतदान से मना किया जाता है तो मतदाता रजिस्टर में मतदान प्रक्रिया का अतिक्रमण इस आशय की टिप्पणी दर्ज करते हुए उसे मतदान से वंचित किया जा सकता है। ये है नियम उनचास।